Hello friends, welcome to SEEKHSHA। कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं सभी लोग अच्छे होंगे और घर में रह रहे होंगे, तैयारी कर रहे होंगे। वही अभी आपके लिए इम्पोर्टेंट है, बाकी सारी चीज़ें जो हैं वो वेट कर सकती हैं, ठीक है। तो उसके अलावा फालतू कामों में किसी ने नहीं पढ़ना। तो दोस्तों General Science के MCQs डिस्कस कर रहे हैं हम लोग, हैं, और ऑलरेडी, अ, पांच वीडियोस आपको मिल चुके हैं। This will be the sixth video, sixth lecture रहेगा। ओके, CISF का पेपर कंप्लीटली General Science के सारे क्वेश्चंस डिस्कस कर चुके हैं। इस वीडियो में हम जो क्वेश्चंस देखेंगे वो आपके पांच क्वेश्चंस रहेंगे। CDS 1 2021 जो हुआ था आपका फेब मंथ के अराउंड एग्जाम हुआ था, अ, CDS में भी काफ़ी इंपॉर्टेंट आपके General Science के क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है, जो डायरेक्टली सोर्स बन सकते हैं आपके UPSC EPFO के एग्जाम के लिए, ठीक है। तो General Science के क्वेश्चंस देखेंगे CDS के पेपर से, और EPFO के अलावा भी अगर आप और कोई एग्जाम दे रहे हो, अ, CDS का एग्जाम दे रहे हो, NDA का एग्जाम दे रहे हो, आपका कोई फ्रेंड एग्जाम दे रहा है, SSC के आप एग्जाम दे रहे हो, तो सब में ये General Science के क्वेश्चंस जो हैं कॉमन से ही रहते हैं, सब में काम आएंगे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। पांच क्वेश्चंस हम देखेंगे। पहला क्वेश्चन, प्रोसेस वही रखना, क्वेश्चन सामने आ जाएगा, खुद से समझ के उसको आंसर करने की कोशिश करनी है, फिर वीडियो में उसका सोल्यूशन देखना है। पहला सवाल क्या कहता है कि कौन से ऐसे सेल ऑर्गेनेलीज हैं have, which have their own DNA and ribosomes, जिनका खुद का डीएनए और राइबोसोम्स होता है। Option A Golgi body and endoplasmic reticulum, option B mitochondria and plastids, option C lysosome and Golgi body, option D vacuole and plastids. ठीक है, देखो वैसे तो सिंपल सा क्वेश्चन है, एनसीईआरटी जिसने पढ़ी हुई है सिक्स टू टेंथ क्लास की वो इजीली इसका आंसर कर सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। जो सेल्स वाला चैप्टर है एनसीईआरटी में वहाँ पर क्लियरली आंसर गिवन है, ठीक है, तो खुद से आंसर करने की कोशिश करनी है। अच्छा, General Science में एक चीज़ ये भी ध्यान में रखनी है कि जहाँ पर इंपॉर्टेंट है एडिशनल इन्फॉर्मेशन वहाँ पर ज़्यादा घुसना है, जहाँ पर ऐसा लगता है कि नहीं बस इतनी बेसिक सी इन्फॉर्मेशन अपने लिए काफ़ी है, वहाँ पे उसको पकड़ कर निकल लो बाहर, ठीक है, क्योंकि मे बी आप science बैकग्राउंड से अब ना हो, आपने टेंथ के बाद कॉमर्स लिया हो, आर्ट्स लिया हो, ह्यूमैनिटीज़ बैकग्राउंड से हो आप, तो मुश्किल हो जाती है कई चीज़ों को, कई लोगों को नहीं समझ में आती science, तो वो ज़्यादा घुसने की कोशिश भी ना करें, ठीक है। चलो, तो आंसर यहाँ पर होगा आपका option B mitochondria and plastids, ठीक है। तो माइटोकॉन्ड्रिया और प्लास्टिड्स लाइक जो क्लोरोप्लास्ट होते हैं, इनके पास खुद का डीएनए और राइबोसोम होता है, और इसी वजह से क्योंकि इनके पास खुद का डीएनए और राइबोसोम्स होता है, ये जो दो सेल्स हैं they are able to synthesize some of their own protein, अपने खुद को प्रोटीन को सिंथेसाइज कर सकते हैं, and they can also replicate, ठीक है, independent of the nucleus, without taking any help of the nucleus they can replicate this, uh, protein, uh, synthesis. Okay, तो इसी वजह से ये एक इंपॉर्टेंट जो है क्वेश्चन आपके लिए बन जाता है, माइटोकॉन्ड्रिया एंड प्लास्टिड्स, आपने ये याद रखना है, ठीक है जी। चलिए, इससे ज़्यादा डिटेल में इसकी जाने की ज़रूरत नहीं है, माइटोकॉन्ड्रिया से रिलेटेड या माइटोकॉन्ड्रिया का देखो एक बहुत बड़ा टॉपिक खुद में है science के अंदर, ठीक है। तो जैसे जैसे क्वेश्चंस आते रहेंगे अगर माइटोकॉन्ड्रिया और प्लास्टिड से रिलेटेड वो हम देखते रहेंगे, ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। ये तो बचपन से हम लोग कर रहे हैं, ठीक है, बचपन से कर रहे हैं, सिक्स्थ क्लास की एनसीईआरटी में आपको मिल जाता है ये। Which one of the following metal is kept immersed in kerosene oil? कौन से मेटल को आप केरोसिन ऑयल के अंदर जो है इमर्स रखते हो ताकि वो फायर ना कैच कर ले, ठीक है। अगर आप उसको ओपन में रखोगे तो वो फायर कैच कर लेगा, इसीलिए उसको बचाने के लिए उसको केरोसिन ऑयल में जो है इमर्स करके रखा जाता है। कौन सा मेटल है वो? कैल्शियम है, सोडियम है, वेनेडियम है या मैग्नीशियम है? अच्छा, अगर आप मेरी करंट अफेयर्स की वीडियो देख रहे हो तो जो आपका सिक्स्थ वीडियो था या फिफ्थ वीडियो था उसमें हमने वेनेडियम के बारे में भी डिस्कस किया था, ये करंट अफेयर में भी था, ठीक है, देख रहे हो। तो और 2021 के CDS के एग्जाम में उन्होंने ऑप्शंस में भी डाला हुआ है। तो EPFO के एग्जाम में वेनेडियम के ऊपर भी क्वेश्चन आ सकता है, करंट अफेयर्स में डिस्कस किया था मैंने, वो वीडियो जरूर देख लेना, सिक्स्थ वीडियो है आई गेस, ठीक है। चलो तो आंसर यहाँ पर क्या होगा? आंसर यहाँ पर है आपका ऑप्शन बी सोडियम, ठीक है, यहाँ पर भी आंसर आपका ऑप्शन बी रहेगा, ठीक है जी। तो सोडियम जो है इसको कैरोसिन में स्टोर किया जाता है क्योंकि ये काफ़ी रिएक्टिव मेटल है। अगर आप इसको ओपन में रखोगे तो ये जो ओपन में एयर में जो ऑक्सीजन है उसके साथ रिएक्ट हो जाएगा और फायर कैच कर लेगा, जिसकी वजह से इसको कैरोसिन में रखा जाता है। कैरोसिन जो है हाइड्रोकार्बन्स का मिक्सचर होता है, that is why it can not react with oxygen, और इसी वजह से फिर वो फायर नहीं कैच करता, ठीक है। तो सोडियम आपने याद रखना है। चलिए थर्ड क्वेश्चन देखेंगे। Which one of the following substances do silver article react with that makes the silver article black? अगर आप सिल्वर को, चांदी को ओपन एयर में रखते हो तो कुछ समय बाद वो काला पड़ना शुरू हो जाता है, तो वो हवा में किससे रिएक्ट करता है जिसकी वजह से उस पर वो काला रंग या फिर वो आर्टिकल जो है सिल्वर जो है वो ब्लैक होना शुरू हो जाता है। ऑप्शन ए है सल्फर, बी है ऑक्सीजन, सी है कार्बन डाइऑक्साइड, डी है फास्फोरस, ठीक है। तो आप देख रहे हो कि जनरली जो क्वेश्चंस जो आपसे पूछे जा रहे हैं, पहला क्वेश्चन बायोलॉजी वाला छोड़ दो, सेकंड क्वेश्चन और जो अब ये थर्ड क्वेश्चन आपके सामने है एप्लीकेशन बेस्ड है, ठीक है। एप्लीकेशन के ऊपर ही ज्यादा सवाल जो है फोकस जो है एग्जामिनर का रहता है। तो जब आप पढ़ रहे हो, अगर टेक्स्ट बुक पढ़ रहे हो, एनसीईआरटी पढ़ रहे हो या नोट्स पढ़ रहे हो, तो आपने भी ज्यादा फोकस जो है एप्लीकेशन बेस्ड सवालों के ऊपर रखना है, ठीक है। तो इस केस में आंसर क्या होगा? Which one of the following substances do silver article react with that makes the silver article black, ठीक है। तो आंसर यहाँ पर होगा ऑप्शन ए सल्फर, ठीक है जी। तो सल्फर जो सिल्वर होता है वो काला हो जाता है अगर आप उसको हवा में रखते हैं, अगर क्योंकि वो सल्फर से रिएक्ट करता है, जो एयर में सल्फर होती है उससे रिएक्ट कर जाता है, जिसकी वजह से ब्लैकिश कलर जो है वो आ जाती है। और ये जो ब्लैकिश कोटिंग होती है ये किस चीज की होती है? ये होती है सिल्वर सल्फाइड की, ये भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। अब साथ ही साथ जहां पर सिल्वर के बारे में बताया हुआ है एनसीईआरटी में, वहां पे दो तीन मेटल्स के बारे में और गिवन है कि किस तरह से उनका करोजन होता है, ठीक है। तो एक बात हम कर लेते हैं कॉपर की। कॉपर किसके साथ रिएक्ट करता है? कॉपर रिएक्ट करता है मॉइस्ट कार्बन डाइऑक्साइड के साथ, जो एयर में CO2 होता है उसके साथ रिएक्ट करता है और इसी रिएक्शन की वजह से जो अपना वो शाइनी ब्राउन सरफेस है उसको लूज कर देता है। कॉपर जो है शाइनी ब्राउन होता है तो वो कम होना शुरू हो जाता है और उसके ऊपर एक ग्रीन कोटिंग आनी शुरू हो जाती है, ग्रीन कलर आना शुरू हो जाता है कॉपर के ऊपर, क्योंकि वो कार्बन डाइऑक्साइड के साथ रिएक्ट करता है, ठीक है। तो जो ये ग्रीन सब्सटेंस होता है ये क्या होता है, ये होता है कॉपर कार्बोनेट, ठीक है। जैसे, अ, सिल्वर के केस में सिल्वर सल्फाइड है, वैसे ही कॉपर के केस में कॉपर कार्बोनेट है। अब देखो जैसे ये सीडीएस में सवाल पूछ लिया, अब इसी सवाल से वो इंस्पिरेशन लेकर के आपसे EPFO में सवाल पूछ लेगा। उसने बस क्वेश्चन में क्या करना है, which one of the following substances do silver की जगह यहां पर लिख देगा copper article react with that makes the copper article green, black की जगह कर देगा ग्रीन, ठीक है। तो उसने थोड़ा सा वर्ड्स का चेंज किया, सेम सोर्स है क्वेश्चन का, सेम एनसीईआरटी का सोर्स है क्वेश्चन का जहां से लिया गया है, लेकिन आपका सवाल बदल गया। और उस केस में फिर आंसर क्या हो जाएगा, उस केस में आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, अगर मैं ये सारे चेंजेस कर देता हूं, ठीक है। तो कॉपर का हो गया। उसके बाद आयरन, आयरन को भी अगर आप मॉइस्ट एयर के साथ एक्सपोज करते हो लंबे समय तक तो एक ब्राउन फ्लैकी सब्सटेंस जिसको आप रस्ट बोलते हो, जंग बोलते हो जिसको आप, वो डेवलप हो जाता है, ठीक है। तो ये आपने याद रखना है। ऑलराइट, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन उन्होंने डायरेक्टली एक, अ, जो है रिएक्शन, अ, जो एनसीईआरटी में गिवन था वहां से उठा करके, अ, दे दिया है आपको सवाल में। तो सवाल क्या है कि जब आप लेड नाइट्रेट को हीट करोगे एक बॉइलिंग ट्यूब में तो एक ब्राउन फ्यूम्स आपको निकलेंगे, जब बॉईल करोगे तो ब्राउन कलर की एक गैस निकलेगी। तो इनमें से कौन सी जो है वो ब्राउन गैस होती है? Option A NO, option B N two O two, option C N O three, option D N O two. देखो इस तरह के सवाल अगर आपको पेपर में नहीं भी आते तो ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। हो सकता है कि आपने केमिस्ट्री वगैरह इतना रिएक्शंस वगैरह आपको नहीं आता है और आपने जब पढ़ रहे थे एनसीईआरटी तब भी इतना ध्यान नहीं दिया, कोई बात नहीं, हम पास्ट ईयर के इस तरह के क्वेश्चंस कर लेंगे तो ऑटोमेटिकली आपका जो है वो वाला एरिया होता जाएगा सॉल्व, ज़्यादा टेंशन नहीं लेनी है, ठीक है। आंसर इस केस में होगा आपका option D N O two, nitrogen dioxide, ठीक है जी। तो लेड नाइट्रेट को जब आप हीट करते हो तो लेड मोनोऑक्साइड, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन रिलीज होता है। तीन चीजें रिलीज होती हैं, क्या क्या? लेड मोनोऑक्साइड, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन, ठीक है। इनमें गैसेस कौन सी कौन सी हैं? दो हैं, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन, ये आपका रिएक्शन गिवन है, ठीक है। अब ऑक्सीजन तो जो होती है वो तो कलरलेस गैस होती है, ऑक्सीजन का कोई कलर नहीं होता। तो हमारे पास कौन सी दूसरी गैस बची? NO2, और ये जो NO2 होती है ये रेड ब्राउन कलर की होती है, ठीक है। यही आपसे सवाल पूछा गया था, इससे ज्यादा डिटेल में घुसने की जरूरत नहीं है, कहीं रिएक्शंस को समझना शुरू कर जाओ कर दो और पूरी केमिस्ट्री पढ़नी अब शुरू कर दो, वो काम नहीं आएगा अपने, ठीक है जी। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, which one of the following elements is a non metal but is lustrous. इनमें से कौन सा एलिमेंट जो है वो एक नॉन मेटल है लेकिन लस्ट्रस होता है, शाइनी होता है। जनरली नॉन मेटल्स जो होते हैं वो नॉन लस्ट्रस होते हैं। जब हम मेटल्स और नॉन मेटल्स के करेक्टरिस्टिक्स पढ़ते हैं, ठीक है, तब हम देखते हैं कि metals are lustrous and non metals are non lustrous, ठीक है। लेकिन ऐसा कौन सा नॉन मेटल है जो लस्ट्रस है? कार्बन, सिलिकॉन, जर्मेनियम या आयोडीन, ठीक है। इस केस में आंसर क्या होगा? आ, इसमें होगा आंसर आपका ऑप्शन डी। देखो अब मेटल और नॉन मेटल की प्रॉपर्टीज मैं यहाँ पर आपको नहीं करा रहा हूँ, लेकिन मैं आपको कुछ एक्सेप्शंस बता रहा हूँ जो एनसीईआरटी के अंदर मेंशन्ड है मेटल्स एंड नॉन मेटल्स की, जिनमें से सवाल इस तरह के पूछे जा सकते हैं। अब देखो जो सारे मेटल्स होते हैं, हम पढ़, क्या पढ़ते हैं कि मेटल्स जो होते हैं वो सॉलिड होते हैं रूम टेम्परेचर पे, ठीक है। लेकिन इसमें एक्सेप्शन क्या है? मरकरी। मरकरी सॉलिड नहीं होता रूम टेम्परेचर के ऊपर, ठीक है। तो सवाल सीधा सीधा पूछा जा सकता है कि which among the following metal is not solid at room temperature, answer हो जाएगा मरकरी। सिमिलरली मेटल्स की हम बात करते हैं, जब हम कहते हैं कि मेटल्स का मेल्टिंग पॉइंट हाई होता है, ये हम एक करेक्टरिस्टिक पढ़ते हैं मेटल्स का, पर ऐसे दो मेटल्स हैं जिनका काफी लो मेल्टिंग पॉइंट है, वो कौन से हैं? गैलियम और सीजियम। डायरेक्ट क्वेश्चन बन सकता है इसके ऊपर भी कि बताओ भाई कौन से ऐसे मेटल्स हैं जिनका काफी लो मेल्टिंग पॉइंट है। गैलियम और सीजियम का इतना लो मेल्टिंग पॉइंट है कि अगर आप उसको अपने हाथ की हथेली पर रखोगे, अपने पाम पर रखोगे तो वो तब भी मेल्ट कर जाएंगे, ठीक है। इतना लो मेल्टिंग पॉइंट इनका होता है कि बॉडी हीट से भी मेल्ट हो जाते हैं, ठीक है। तो ये भी एक एक्सेप्शन है। उसके बाद आयोडीन, आयोडीन एक नॉन मेटल है लेकिन लस्ट्रस होता है। हम, अ, क्या ट्रेट पढ़ते हैं नॉन मेटल्स का कि नॉन लस्ट्रस होते हैं, पर आयोडीन नॉन मेटल होने के बाद भी लस्ट्रस है। कार्बन जो एक नॉन मेटल है, नॉन मेटल डिफरेंट फॉर्म्स में एग्जिस्ट नहीं करते, लेकिन कार्बन मल्टीपल फॉर्म्स में एग्जिस्ट करता है, ठीक है। और एलोट्रॉप्स हैं काफी सारे। अब डायमंड जो एक एलोट्रॉप है कार्बन का, हम बात करते हैं कि non metals are not hard, लेकिन डायमंड जो एक कार्बन का एलोट्रॉप है, एक नॉन मेटल का एलोट्रॉप है, वो हार्डेस्ट नेचुरल सब्सटेंस है, तो ये भी एक एक्सेप्शन हो गया। और डायमंड का मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट भी बहुत ज्यादा हाई है, ये भी एक एक्सेप्शन हो गया नॉन मेटल्स के मुकाबले। ग्रेफाइट जो एक और एलोट्रॉप है कार्बन का, जब हम नॉन मेटल्स की बात करते हैं हम कहते हैं कि non metals are not good conductor of electricity, अच्छे कंडक्टर नहीं होते इलेक्ट्रिसिटी के, लेकिन ग्रेफाइट जो एक नॉन मेटल है, it is a good conductor of electricity, ये भी एक एक्सेप्शन हो गया। तो हर के ऊपर एक सवाल पूछा जा सकता है, जैसे सवाल पूछ लेंगे कि बताओ भाई which of the following non metal is a exception and is a good conductor of electricity, ठीक है, आंसर हो जाएगा ग्रेफाइट। उसके बाद अगर आप एल्कलाई, अ, मेटल्स देखते हो, जैसे लिथियम हो गया, सोडियम हो गया, पोटेशियम हो गया, ठीक है, ये मेटल्स इतने सॉफ्ट होते हैं कि आप इनको नाइफ से कट कर सकते हो, जबकि हम जब हम मेटल्स की बात करते हैं अब हम ये कहते हैं कि मेटल्स आर वेरी हार्ड, आप उनको कट नहीं कर सकते। लेकिन लिथियम, सोडियम, पोटेशियम जैसे एल्कलाई मेटल्स हैं जो काफी ज्यादा सॉफ्ट होते हैं कि आप उनको चाकू से आराम से काट सकते हो, ठीक है, डेंसिटी बहुत लो होती है, मेल्टिंग पॉइंट बहुत लो होता है। तो ये सारे के सारे पॉइंट्स जो हैं एक्सेप्शन के पॉइंट्स हैं। इनमें से एक पॉइंट के ऊपर उसने सवाल बना लिया CDS 2021 में, बाकी पॉइंट्स के ऊपर या सेम पॉइंट के ऊपर भी आपसे UPSC EPFO में भी सवाल बना करके पूछा जा सकता है। तो काफी इंपॉर्टेंट है, ये सारे आपने याद कर लेने हैं, ठीक है जी। चलिए ऑलराइट, तो यहाँ पर हमारे ये पांच क्वेश्चंस, अ, कवर हो गए। इसी तरह से पांच पांच क्वेश्चंस जो हैं General Science के करते रहेंगे Previous Year Papers में से, ठीक है, काफ़ी वो हेल्पफुल रहेगा। ओके, चलिए तो यहाँ पर अब वीडियो को ख़त्म करेंगे। अ, आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं वीडियो आपको कैसा लगा, या अगर आपका कोई सजेशन है तो वो आप दे सकते हैं, हम उसके ऊपर ज़रूर ध्यान देंगे, ठीक है। बाकी की वीडियोज़ आपकी स्क्रीन के ऊपर हैं। तो मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए all the best and bye bye.